नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिचा, Pinnacle के प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का जो टॉपिक रहेगा that topic is server. हम आज बात करने वाले हैं server के बारे में। हमने बहुत सारे टॉपिक्स पढ़े हैं कंप्यूटर से, all topics are inter related to each other, सारे टॉपिक एक दूसरे से रिलेट करते हैं। आज के जो टॉपिक में पढ़ने वाले हैं हम server के बारे में बात करने वाले हैं। हम बोलते हैं कि हमने हमारा जो ये server होता है वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। सपोज ये हमारा server है और इसी से क्या है, हमारे कंप्यूटर्स ना अटैच्ड है, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, तो हम इसे बोलते हैं client server model, client server model भी बोलते हैं। यहाँ पे ये हमारा एक कंप्यूटर हो गया, ऐसे मान लेते हैं ये क्लाइंट हो गया, ये हमारा एक कंप्यूटर हो गया, ये हमारा एक कंप्यूटर हो गया, ये सब कनेक्ट है। किससे कनेक्ट है? एक server से कनेक्ट है। याद है हम लोगों ने टोपोलॉजी पढ़ी थी कि अरेंजमेंट ऑफ कंप्यूटर्स या फिर arrangement of network is known as topology. हमने ऐसे टोपोलॉजी की डेफिनेशन पढ़ी थी। वहां पे हमने पढ़ी थी स्टार टोपोलॉजी। वहां पे भी तो पढ़ा था हमने कि सारे कंप्यूटर्स हब से अटैच है। किससे अटैच है? इस हब से अटैच है। तो यहाँ पे ये फॉलो करती है स्टार टोपोलॉजी। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं server की कि सब कुछ कनेक्ट है, जो भी आप डेटा स्टोर करते हैं, डेटा को रिट्रीव करना होता है, वो सब कहाँ मिलेगा? server से। सपोज इस कंप्यूटर में से इंफॉर्मेशन सब चली गई नहीं है, तो वो इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली कहाँ मिलेगी आपको, कहाँ स्टोर हो रही है वो? server में। तो ये सारे कंप्यूटर किससे लिंक्ड है? server से लिंक्ड है। जितना भी डेटा स्टोर का काम है, डेटा को रिट्रीव करने का काम है, वो ये कौन कर रहा है? वो ये server कर रहा है, ठीक है। अभी ये काम ना वर्चुअली भी होने लगा, ओवर the internet भी हम ये कर सकते हैं by the help of cloud computing. तो यहाँ पे जो हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक में, it is all about server के बारे में पढ़ेंगे हम। तो server के डेफिनेशन की तरफ चलते हैं। ये server आज का जो टॉपिक रहेगा इसके बारे में बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। A server is a software और अ हार्डवेयर डिवाइस। देखो, या सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर डिवाइस है ये, that accept and respond to request made over a network. A server is a computer program or a device that provides service to another computer program and its user also known as client. अभी क्या बोलते हैं? Server client model, client server model. अब ये होता क्या है, मैंने आपको बताया था ना कि server होते हैं, इससे हमारे ये क्लाइंट्स अटैच है, तो that's why it is also called as client server model. अब ये क्या करता है, जब भी ये क्लाइंट्स server को रिक्वेस्ट करते हैं या फिर यूजर रिक्वेस्ट भेजता है तो ये रिस्पॉन्ड करता है। अब ये डेटा को स्टोर करने का काम भी करता है। तो ये कैसा है हमारा, ये सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर डिवाइस है जो कि एक्सेप्ट करता है और रिस्पॉन्ड करता है। मतलब जो ये हम बोल सकते हैं इनपुट लेता है और आउटपुट देता है हमें, एक्सेप्ट करता है, रिस्पॉन्ड करता है। क्या किस पे करता है? ओवर अ नेटवर्क। एक नेटवर्क बन जाता है ना, एक नेटवर्क क्रिएट होता है ना, लैन जैसे लोकल एरिया नेटवर्क में यूज करते हैं, तो वहां पे भी तो server ही वर्क करता है, server ही तो रिस्पॉन्ड करेगा। अब यहाँ आते हैं, a server is a computer program और device that provide services to another computer. ये किसको प्रोवाइड कराता है सर्विसेज? अनदर कंप्यूटर को, जो कंप्यूटर इससे लिंक्ड है। एक नेटवर्क बना रहे हैं ना, सपोज ये कंप्यूटर इससे लिंक्ड है, तो ये क्या server क्रिएट हो रहा है ना, नेटवर्क बन रहा है ना, because of इस server. ये सर्विस प्रोवाइड कराता है किसको? जो कंप्यूटर इससे अटैच है, अनदर कंप्यूटर्स को। That's why it is called as client server model.
And its user also known as client. उसके यूजर्स को हम क्या कहते हैं, क्लाइंट्स। अब यहाँ पे server stores, send and receive data. अब ये डेटा को स्टोर भी करता है, डेटा को सेंड भी करता है और डेटा को रिसीव भी करता है। ये सब काम किसका होता है, server का। यही हमारा टॉपिक था, बाकी इसके बारे में पढ़ते हैं हम। और ये कुछ इस तरह से दिखता है हमारा server, ठीक है। अब आते हैं types of server. Depend types of server की बात करते हैं, जैसे कि ब्लेड सर्वर्स, रैक सर्वर्स और टावर सर्वर्स। इन सर्वर्स की बात करते हैं। और ये हम टाइप, पहले आप बताइए server समझ में आया, तभी हम शिफ्ट हो गए इनके टाइप्स की तरफ। अब चलते हैं हम इनके टाइप्स की तरफ कि ब्लेड सर्वर्स कौन सा होता है, रैक server कौन सा होता है और टावर server कौन सा होता है। चलिए यहाँ बात करते हैं टाइप्स ऑफ server की। पहले आता है ब्लेड server. अब ये कौन सा होता है? अब blade server is a strip down server. कैसा server है ये देखिए, यहाँ पे इसको हाईलाइट करते हैं। कैसा server है ये? स्ट्रिप डाउन server है। Computer with a modular design optimise to minimise the use of physical space and energy. देखिए क्या होता है, हमें ना इन सर्वर्स के लिए अलग से डेटा सेंटर, एक अलग से एक रूम वगैरह सेटअप करना होता है इन सर्वर्स के लिए। बड़े बड़े जगह, जैसे बड़े बड़े ऑफिसेज होते हैं, बड़ी कंपनीज होती हैं, उनके लिए अलग से server सेट होते हैं, अलग से एक डेटा सेंटर रूम बनाया जाता है, उनमें सारे server सेटअप होते हैं। तो ये क्या बोल रहा है यहाँ पे, इस तरह से डिजाइन होता है, modular design optimise to minimise the use of physical space. Physical space को कम करने के लिए, मिनिमाइज करने के लिए और एनर्जी को मिनिमाइज करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, ब्लेड सर्वर्स का, ठीक है। कुछ इस तरह से हमारे ब्लेड सर्वर्स दिखते हैं। देखो ये ब्लेड server, ये हमारा क्या है, फिजिकल स्पेस को मिनिमाइज करता है और एनर्जी को भी मिनिमाइज करता है। तो हम इनका ब्लेड server, काम एक ही है, server का काम एक ही है, डेटा को स्टोर करना, सेंड करना, रिसीव करना, एक्सेप्ट करना, रिस्पॉन्ड करना, यही सब काम होता है। अपने कंप्यूटर्स को सर्विसेज प्रोवाइड कराता है और उन यूजर्स को हम क्लाइंट भी बोलते हैं। यही काम तो है server का। यहाँ पे पहले हमने ब्लेड server की बात करी, अभी नेक्स्ट बात करते हैं हम रैक server के। अब ये रैक server क्या होता है, main objective developing it is to host and control enterprise solution and this type of server are use in data centers. ये सर्वर्स कहाँ होते हैं, डेटा सेंटर्स में होते हैं, वहाँ सेटअप होते हैं इन सर्वर्स के। कैसे होते हैं, ये मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहता है, is to host and control enterprise solutions. तो हम किन का यूज करते हैं, किन server का, that is rack server. कैसे दिखते हैं, कुछ इस प्रकार दिखते हैं ये रैक सर्वर्स हमारे, ठीक है। तो ये चीजें याद रखनी है कि ये server, ये हमारे इस तरह से कुछ रैक server की जो ऐसे कुछ हमें रैक server दिखाई देते हैं कुछ, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब टावर server क्या होता है, are available various kind of shapes. इनकी शेप्स जो होती है अलग अलग डिफरेंट तरीकों की होती है, that offer a plenty of processing power. ये हमें कैसे देती है, बहुत सारी plenty of processing powers provide कराते हैं। You don't need to buy and any other additional mounting hardware. हमें अलग से कोई हार्डवेयर खरीदने की जरूरत नहीं है, ये हमें खुद से ही इतनी ज़्यादा प्रोसेसिंग पावर प्रोवाइड कराता है। कौन, टावर सर्वर्स। तो ये चीज़ याद रखनी है। ये कुछ इस तरह से दिखता है हमारा, ठीक है।
अब आते हैं वेब सर्वर्स। देखिए अभी हमने बात करी server के बारे में, फिर हमने तीन तरह के server पढ़े। कौन कौन से पढ़े? पहले पढ़ा हमने ब्लेड सर्वर्स, फिर पढ़े हमने रैक सर्वर्स, और फिर हमने जो थर्ड पढ़ा that is कौन सा पढ़ा हमने यहाँ पे थर्ड, टार सर्वर्स। हमने तीनों सर्वर्स की बात करी। यहाँ पे अब बात जो हम करने वाले हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे एग्जाम्पल्स ऑफ सर्वर्स की। अब कैसे बात करते हैं एग्जाम्पल ऑफ सर्वर्स की? Web servers is a computer where the web content is store. Web server कैसे सर्वर्स होते हैं, हम बात कर रहे हैं एग्जाम्पल ऑफ server की। अब ये वेब server कैसा server होता है? ये इस तरह का server होता है जो अपना कंटेंट, जो अपना वेब कंटेंट, यानी कि web server is a computer where the web content is store. वहां पे क्या स्टोर रहता है? वेब कंटेंट। कहाँ रहता है? वेब server में। एग्जाम्पल बता रहा है आपको, जैसे Sun Java system, web server, Apache H hypertext transfer protocol server, Microsoft internet information services IIS। तो ये क्या है हमारे, these are the examples of web server. Exam में क्वेश्चन पूछा जाता है ये किस तरह का server है, तो याद रहे ये किस तरह का server है, that is web server. तो आपको ये चीज़ें आपको याद रखनी है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं हम, ये हमें एग्जाम्पल देके समझाया हुआ है, बताया हुआ है server के बारे में। सपोज ये मेरा इंटरनेट है, यहाँ से क्या है, ये हमारे क्लाइंट है, ठीक है, ये हमारे यूजर्स हैं, इससे अटैच है। यहाँ पे ये हमारा कौन वर्क कर रहा है, ये हमारा वेब server, यहाँ पे वेब server, ये हमारा डेटाबेस है, ठीक है। हम कौन से वेब server का यूज कर रहे हैं, that is Apache web server का यूज कर रहे हैं। किसके हेल्प से यूज कर रहे हैं? इंटरनेट, क्योंकि हम पढ़ क्या रहे हैं, वेब server. ये रखेगा क्या, स्टोर क्या करेगा, सारा का सारा वेब कंटेंट स्टोर करेगा। कहाँ स्टोर करेगा? डेटाबेस में। तो ये क्या है हमारा वेब server. नेक्स्ट आते हैं एग्जाम्पल ऑफ server, यानी कि एग्जाम्पल ऑफ server में सबसे पहले हमने वेब server पढ़ा, अब पढ़ रहे हैं प्रॉक्सी server. अब ये प्रॉक्सी server क्या होता है? ये एक तरह का server या फिर एक तरह का सिस्टम या फिर एक तरह का राउटर होता है जो कि प्रोवाइड कराता है किसके बीच में, यूजर एंड इंटरनेट के बीच में। क्या प्रोवाइड कराता है? गेटवे। यहाँ पे आता है प्रॉक्सी server. प्रॉक्सी server मतलब एक थर्ड पार्टी ले सकता है, प्रॉक्सी, ठीक है, एक गेटवे प्रोवाइड कराता है। अब प्रॉक्सी is a system, एक तरह का सिस्टम है या राउटर है जो कि गेटवे प्रोवाइड कराता है यूजर एंड इंटरनेट के बीच में। Types of proxy server: reverse proxy, web proxy, anonymous proxy, high anonymity proxy, transparent proxy, suffix proxy, destoring proxy, DNS proxy. These are the examples of proxy servers, ठीक है। यहाँ आते हैं, देखिए ये है हमारा प्रॉक्सी server. सपोज ये हमारा कनेक्ट है, ये हमारा इंटरनेट है, यहाँ पे ये हमारा क्या है, प्रॉक्सी सर्वर्स, ये हमारे कंप्यूटर्स कनेक्ट है। यहाँ पे ये प्रॉक्सी server एक गेटवे का काम कराता है, एक गेटवे का काम करता है किसके बीच में, किसके बीच में करता है, यूजर और इंटरनेट के बीच में। यूजर और इंटरनेट के बीच में ये प्रॉक्सी सर्वर्स एक गेटवे का काम करता है। एक गेटवे ये है क्या वैसे, ये एक सिस्टम है या फिर एक राउटर है, उसकी तरह वर्क करता है, हमें यूजर और इंटरनेट के बीच में गेटवे का काम करता है, ठीक है। देखिए Gateway provides a gateway between user and the internet. तो ये क्या होता है हमारा प्रॉक्सी server, ठीक है। जितने भी server आप पढ़ेंगे ना, वेब server, प्रॉक्सी server, सबका सब एक ही काम करेंगे, डेटा को स्टोर करना, डेटा को सेंड करना, डेटा को रिट्रीव करना, डेटा को मेंटेन करना, सबका सब काम server करते हैं, ठीक है। अब यहाँ आते हैं टाइप्स ऑफ प्रॉक्सी server. अब टाइप्स ऑफ प्रॉक्सी server की बात करते हैं, SOCKS proxy server, file transfer, HTTP, SSL proxy server. देखिए ये सर्वर्स है, जैसे कि अगर हम बात करते हैं hyper text transfer protocol server की, ये server भी तो यूज होता है, that is hyper text transfer protocol server. यहाँ आते हैं ये फाइल के लिए, that is file transfer protocol, FTP protocol, that is file transfer protocol software और server. ये फाइल को ट्रांसफर, फाइल को स्टोर करने के लिए यूज होगा। HTTP जितने भी वेब से रिलेटेड कंटेंट होंगे, वेबसाइट से रिलेटेड, वो उसके लिए काम करेगा HTTP protocol. Types of proxy servers सबसे पहले हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे that is SOCKS proxy server. होता क्या है, is an additional feature that some VPN, मतलब कि कोई नेटवर्क जो कि हम यूज करेंगे, offers allowing use to fake their virtual location, also known as location spoofing. देखिए यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, ये हमारा सॉक्स प्रॉक्सी server क्या है, ये एक प्रॉक्सी है जो कि हमें एक एडिशनल फीचर्स देता है related to our network, that is VPN providers, जो VPN use करते हैं, नेटवर्क यूज करते हैं, उसको ऑफर करता है कि use to fake their virtual location, ठीक है, allowing user to fake their virtual location, also known as that term is also known as location proofing. यहाँ आते हैं कुछ इस तरह से होता है। सपोज ये क्लाइंट है हमारा, ये राउटर है, यहाँ पे हमने प्रॉक्सी server यानी कि सॉक्स server लगाया। अब ये फायरवॉल क्या करती है, ये प्रोटेक्ट करना काम कर रही है। जितना भी यहाँ से डेटा यहाँ आएगा ना, सपोज अगर ये हार्मफुल होगा ना, डेटा यहाँ से यहाँ आएगा तो वो यहाँ तक नहीं भेजेगा। कौन नहीं भेजेगी? फायरवॉल। फायरवॉल प्रोटेक्ट करके रखेगी। अगर वो डेटा यहाँ क्लाइंट के लिए हार्मफुल होगा तो वो डेटा यहाँ तक ट्रांसफर ही नहीं होगा, वो वापस भेज देगी उसको डिस्कार्ड करके। कौन? फायरवॉल। फायरवॉल प्रोटेक्ट करने का काम करती है। फिर ये राउटर है हमारी डिवाइस, फिर यहाँ पे हमने क्या लगाया हुआ है, that is proxy server, जो हमें क्या बताती है, विच इसके पास एक एडिशनल फीचर्स है जो इस नेटवर्क से कनेक्ट होते हैं, ये अलाउ करती है अबाउट the virtual location. देखिए यहाँ पे आता है user to fake their virtual location, provider allowing user to fake their virtual location, also known as location spoofing, ठीक है। यहाँ पे राउटर, यहाँ से जो आएगा यहाँ फायरवॉल ये प्रोटेक्ट करने का काम करेगा, ठीक है। अब आते हैं ये क्या करेगा, फाइल को ट्रांसफर करने के लिए यूज होगा, क्योंकि FTP protocol है। FTP proxy server, the FTP proxy function as a relay for the file transfer protocol that enable you control connection based upon source and destination addresses and user authentication. यहाँ पे क्या बोल रहा है, हम यहाँ पे यूज करेंगे FTP protocol का सोर्स कि यहाँ से वो डेटा पैकेट डेस्टिनेशन तक जाना है, सोर्स से कहाँ जाएगा वो डेटा पैकेट, डेस्टिनेशन तक। तो जो डेटा डेटा हम भेजने वाले हैं वो ऑथेंटिकेट होना चाहिए, यूजफुल होना चाहिए, हार्मफुल नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे जो कंट्रोल कनेक्शन है वो किसके ऊपर बेस्ड होगा, टोटली बेस्ड ऑन, रिलाई कर सकते हैं हम किस पे, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल पे। जब कोई चीज़ हम भेजेंगे source to destination addresses and user authentication, ठीक है, तो वो काम किसका होगा, that is FTP proxy server का। किस तरह से वर्क करेगा ये server, यहाँ आते हैं, ये हमारा लैपटॉप है, ये फायरवॉल है, फायरवॉल तो लगेगी टू प्रोटेक्ट करने के लिए, जितना भी ऑथेंटिकेट डेटा होगा वही हमारे तक आना चाहिए, अगर नहीं होता मैच तो डिस्कार्ड करके उसको फायरवॉल वापस भेज देती है। यहाँ पे आते हैं command CFI command centre, यहाँ पे साइबर फ्यूजन प्रॉक्सी, यहाँ पे FTP proxy लगाई हुई है, यहाँ पे हमने फायरवॉल, यहाँ पे हमारा FTP server है, ठीक है, तो इस चीज़ को याद रखना है। यहाँ आते हैं SSL। SSL क्या है? Is a transparent proxy that perform SSL encryption और decryption between client and server. Security का काम करेगा, किसका काम करेगा? सिक्योरिटी का। सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए हम इस SSL का यूज करेंगे बाय the help of किसका, HTTP का। यहाँ पे इनक्रिप्टिंग, जो भी चीजें मैं भेजने वाली हूँ, सोर्स भेजने वाला है, सेंडर जो भेजेगा डेस्टिनेशन तक should be encrypted. जब वो वहां तक पहुंच जाएगी सेंडर के पास, रिसीवर के पास जब वो चीज़ पहुंचेगी वो डिक्रिप्ट होगी, मतलब जैसे सेंडर ने भेजी वो वैसे ही उसके पास जानी चाहिए। जब वो भेजेगा वो तब इनक्रिप्ट मतलब कि लॉक्ड होगी, ये मान सकते हैं, वो सिक्योर होगी, कोई हैकर उसे हैक नहीं कर सकता, देख नहीं सकता, देख सकता है पर रीड नहीं कर सकता, समझ नहीं आएगा। क्या बोल सकते हैं, जो टेक्स्ट हमने भेजा है वो किस में चेंज होगा, प्लेन टेक्स्ट में, और जो प्लेन टेक्स्ट हमने भेजा है वो साइफर टेक्स्ट में चेंज होगा। फिर जब वो रिसीवर के पास जाएगा वो डिक्रिप्ट होगा, मतलब कि वो चेंज हो जाएगा, वो वैसा का वैसा रिसीवर के पास जाएगा जैसे सेंडर ने भेजा। कोई थर्ड पार्टी उसको देखे ना मैसेज को जो हमने भेजा है, that is encryption and decryption, ठीक है, बिटवीन क्लाइंट एंड server. जैसे कि यहाँ पे क्लाइंट server मॉडल, ये क्लाइंट है, यहाँ पे जैसे ये भेजेगा ना इसको server को, ये should be protected. किससे प्रोटेक्ट रहेगा? SSL से, सिक्योर रहेगा, सिक्योर कम्युनिकेशन होगी। जैसा ये भेजेगा ये इनक्रिप्ट होगा, जब यहाँ आ जाएगा server के पास तब वो जाके डिक्रिप्ट होगा, मतलब चेंज होगा, जैसे क्लाइंट ने भेजा है वैसे ही server के पास जाना चाहिए। कुछ इस तरह से होता है क्लाइंट प्रॉक्सी रिमोट server. ये हमारा server है, ये हमारा प्रॉक्सी server है, ये SSL connection है, यही काम करेगा एन्क्रिप्शन और डिक्रिप्शन का। वर्चुअल मशीन क्या होती है? ये एक तरह की मशीन होती है, एक तरह की मशीन server होता है जो कैसा होता है, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं VM server. Host और runs virtual machine that runs various operating system. इसकी हेल्प से बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम जो है रन होते हैं। अब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? Operating system it is the interface between hardware and software. हम यूज कर रहे हैं कंप्यूटर सिस्टम का, किस लिए, कैसे यूज कर रहे हैं? जब हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच में इंटरफेस है, वो इंटरफेस हमारी विंडोज होती है, वो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। And act as a full computing platform on their own through emulations and virtual And virtualization. तो यहाँ पे हम किसका यूज़ करने वाले हैं, that is virtual machine का। ये एक तरह की मशीन है जो हमें प्रोवाइड कराती है कि हम वेरियस ऑपरेटिंग सिस्टम में अपना जो प्लेटफॉर्म होता है हम उसलिए ईजिली उस पर वर्क कर सकें। ये एक server है। कैसा है? ये एक server है जो कि ईजिली वर्चुअल मशीन पे रन कर सकते हैं हम इजीली ऑपरेटिंग सिस्टम को। कोई भी वेरियस ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसके थ्रू से हम रन कर सकते हैं by the help of virtual machine. ये कुछ इस तरह से होता है। ये हमारा server है, इससे हमारे कंप्यूटर्स अटैच्ड है। यहाँ आता है file transfer protocol, FTP server. अब ये क्या है? Is a standard communication protocol use for transfer files. Files को ट्रांसफर करने के लिए हम इस प्रोटोकॉल का यूज करते हैं। किस लिए? From server to client in a computer network. हम किसका यूज करते हैं? FTP का। यहाँ पे FTP file transfer proxy server, हमने यहाँ पे ये काम किया। यहाँ पे आते हैं file transfer protocol, that is FTP। ये सिंपल सी बात है, जब FTP है तो किस लिए यूज होगा? फाइल को ट्रांसफर करने के लिए। कहाँ से ट्रांसफर करेगा? क्लाइंट टू server या server. यहाँ आते हैं, ये हमारा PC है, ये हमारा फाइल ट्रांसफर हो, ये मेन server है, ये इंटरनेट है, ये पहुंच गया जहां पे इसको भेजना है। Application server, an application server is a server that hosts application or a software that deliver a business application through a communication protocol. हम इसमें communication protocol use करते हैं। किसके थ्रू? कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल के लिए थ्रू हम भेज रहे हैं। एप्लीकेशन server एक server है जो कि होस्ट एप्लीकेशन और a software that deliver a business application, किसके? Business application through a communication protocol. देखिए एक एप्लीकेशन लेयर होती है, OSI में यूज होती है। OSI में 7 लेयर्स होती हैं। उसमें जो फर्स्ट लेयर आती है वो हमारी फिजिकल लेयर आती है, जो हमारी सेकंड आती है वो डेटा आती है, थर्ड आती है नेटवर्क आती है, फोर्थ आती है हमारी ट्रांसफर आती है, फिर हमारी सेशन आती है, फिर प्रेजेंटेशन आती है और फिर हमारी आती है एप्लीकेशन। ये जो एप्लीकेशन लेयर होती है ना, डेटा पैकेट यहाँ तक आके ट्रांसफ़र हो जाता है। ये बाकी की 3 लेयर ना सॉफ्टवेयर लेयर्स होती हैं। ये कम्युनिकेशन टूल्स के लिए, कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल्स के लिए यूज़ होती है। एप्लीकेशन लेयर में जो प्रोटोकॉल यूज़ होता है वो हमारा HTTP। अब कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल में हमारा HTTP, it is hypertext transfer protocol, SMTP का यूज़ करते हैं, simple mail transfer protocol, these are communication protocol. इनके इसका यूज़ करके हम एप्लीकेशन server का यूज़ करते हैं। ये होता है कुछ, देखिए मैंने पहले ही बोला ना हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये हमारा क्लाइंट है, ये एप्लीकेशन server है, यहाँ पे ये डेटाबेस है। अब इसके थ्रू ये कम्युनिकेट कर रहा है, कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश हो रहा है कौन से प्रोटोकॉल के through, that is hyper text transfer protocol. तो ये कौन प्रोवाइड करा रहा है? एप्लीकेशन server, ठीक है।
नेक्स्ट आता है फाइल server. अब ये फाइल server क्या होता है? अभी एप्लीकेशन server पढ़ा, अब क्या पढ़ रहे हैं? File server. A file server is a computer responsible for storage and manage. बस यहीं से याद रखना है कि फाइल server किसका काम करेगा, for the storage and manage of data files. Data files को स्टोर करने का, मैनेज करने का काम किसका होगा, किसका होगा, that is file server. ये क्या करता है, on the same network can access the same file. तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, जितना भी हम फाइल ट्रांसफर करते हैं या फिर फाइल को मैनेज करते हैं, अब फाइल को ट्रांसफर करना है तो प्रोटोकॉल यूज होता है FTP, और यहाँ पे फाइल server वर्क क्या करेगा, ये रिस्पॉन्सिबल होता है फाइल को स्टोर करने के लिए, मैनेज करने के लिए डेटा फाइल्स को on the same network can access the file. हम उसी जिस नेटवर्क पे हम काम कर रहे हैं उसी फाइल से हम वहीं उसी नेटवर्क से हम कोई भी फाइल एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ आते हैं, कुछ इस तरह से ये हमारा वर्क करता है फाइल server, ठीक है। ये हमारी कौन सा प्रोटोकॉल यूज हो रहा है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल का यूज हो रहा है। अब आता है डेटाबेस server. अभी पढ़ा एप्लीकेशन server, फिर हमने पढ़ा फाइल server, अब पढ़ रहे हैं डेटाबेस server. डेटाबेस server क्या है? Are a network computer on a network dedicated to database storage and data retrieved from database। देखिए हम अभी हमने ये चीज़ पढ़ी थी ना, यहाँ पे देखिए ये चीज़ पढ़ी थी ना, ये चीज़ यहाँ पे ये हमारा क्लाइंट है, ये एप्लीकेशन, जो ये डेटा जा रहा है कहाँ जा रहा है, डेटाबेस में जा रहा है, ठीक है। डेटाबेस में ये डेटा जा रहा है, स्टोर हो रहा है, तो डेटाबेस करता क्या है, हमें वो ही पढ़ना है। यहाँ पे ये डेटाबेस क्या करता है, डेटाबेस server और नेटवर्क कंप्यूटर्स, कैसा एक तरह का नेटवर्क कंप्यूटर है, इसको हाईलाइट करते हैं। कैसा एक नेटवर्क कंप्यूटर है, कहाँ पे है, network dedicated to database storage and store data retrieve from the database. हम डेटाबेस को स्टोर भी, हम डेटा को, डेटा फाइल्स को स्टोर भी कर सकते हैं डेटाबेस में, और जब चाहे वहां से उसको रिट्रीव भी कर सकते हैं, मतलब वहां से उसको उठा के पढ़ भी सकते हैं। जो चाहिए होता है हमें इन्फॉर्मेशन हम स्टोर कर सकते हैं, डेटा को सेंड कर सकते हैं और डेटा को रिट्रीव कर सकते हैं। यही काम तो server का होता है, और ये सब फाइनली होता कहाँ है, हमारे डेटाबेस में। Mail server, a mail server also refers to an email server. Mail server को हम एक और नाम से जानते हैं, that is email server. ये एक तरह का server होता है जो क्या करता है, हमारे सारे मेल्स को डिलीवर करने के लिए ओवर the network, या फिर हम बोल सकते हैं ओवर the internet. तो हम किसका यूज करते हैं, मेल server का, ठीक है। और कौन से प्रोटोकॉल का यूज करते हैं, that is SMTP, simple mail transfer protocol. यहाँ देखिए सही है ना, सेंडर ये हमारा इंटरनेट, ये हमारा मेल server कौन से प्रोटोकॉल का यूज कर रहे हैं, SMTP, that is simple mail transfer protocol. Print server क्या होता है, ये एक तरह का server होता है जो कि कनेक्ट रहता है हमारे कंप्यूटर से over a network and allow him to communicate with available printers. जो वहाँ पे प्रिंटर्स अवेलेबल होते हैं, नेटवर्क जो एस्टेब्लिश होता है उसके थ्रू हम इजीली कम्युनिकेट कर सकते हैं। The print server help printer to avoid overloads. Print server help करता है प्रिंटर्स को टू अवॉइड ओवरलोड्स, ठीक है। तो याद रखिएगा इस चीज़ को, ये प्रिंट server का काम है। यहाँ पे ये वर्क किस तरह करता है, ये है हमारा कुछ प्रिंट server, ये हमारा देखिए कनेक्ट करते हैं हम इसको, ये हमने कनेक्ट किया, ठीक है। ये हमारी डिवाइस है, यहाँ से ये हमारे कंप्यूटर्स है, तो ये हमारा प्रॉपर क्या है, प्रिंट server सेटअप, जिससे हम इजीली एक नेटवर्क एस्टेब्लिश होता है, यहाँ पे हम इजीली कम्युनिकेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आता है प्रिंट server कनेक्ट रहता है, server connects with computer over a network and allows them to communicate easily, हम कम्युनिकेट कर सकते हैं जो कि अवेलेबल प्रिंटर्स होते हैं। तो याद रखिएगा ये सब काम किसका होता है, that is print server का। अब आते हैं domain name system, that is DNS। अब ये DNS क्या होता है, ये मैंने पहले भी अपने प्रीवियस लेक्चर में बताया है, डोमेन नेम सिस्टम। अभी डोमेन नेम सिस्टम या server के बारे में बात कर रहे हैं। ये एक तरह का server होता है that is specifically use for matching website. किस लिए यूज होता है, matching website host name like example.com to their corresponding internet protocol and IP addresses. देखिए डोमेन नेम सिस्टम क्या होता है, सपोज आईपी एड्रेस होता है, आईपी एड्रेस से जब हम शिफ्ट हुए थे डोमेन नेम पे, तो ये सब काम किसने किया था, कौन कौन सा server वर्क करता था उस टाइम पे, that is domain name system. ये server की हेल्प से हम आईपी एड्रेस से डोमेन नेम पे आए। अब ये क्या करता है, host website host name match करता है, जैसे कि लाइक example.com किससे मैच करता है, उसके आईपी एड्रेसेस से। तो जब हम आईपी एड्रेसेस से डोमेन नेम पे आए, तो ये सब जो यहाँ पे ट्रांसफ़र करने का काम था आईपी एड्रेस से डोमेन नेम पे, ये सब एक server का काम था, ये server करता है, that is domain name server, या फिर हम बोल सकते हैं उसको डोमेन नेम सिस्टम। देखिए यहाँ पे है, ये यूज़र है, ये डीएनएस server है, ये इसका आईपी एड्रेस है इसकी वेबसाइट का, ये हमारा वेब server है, ये इसका डोमेन नेम है, ये इसका डोमेन नेम है, तो ये इसका डोमेन एक्सटेंशन है, ठीक है। अब आता है कोलैबोरेशन server. अब ये क्या होता है कोलैबोरेशन server, फिर गेमिंग server, फिर ऐसे चैट server. तो अब इन सर्वर्स की बात करते हैं हम सबसे अब बाद में देखेंगे हम कोलैबोरेशन server क्या होता है, फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे गेम server की। चलिए देखते हैं कोलैबोरेशन सॉफ्टवेयर क्या है, server क्या है सॉरी। तो ये क्या होता है, it uses the power of the cloud to host new projects, providing research team with a secure way to store data, master project files and their team analysis. देखिए ये होता क्या है, ये एक तरह का कैसा है, that is cloud uses. अब क्लाउड यूजेस server क्या होता है, मैंने क्लाउड कंप्यूटिंग होता है एक word, the term is known as cloud computing. अब ये क्लाउड कंप्यूटिंग क्या होता है, that is on demand availability of resources, computer resources over the internet. तो यहाँ पे हम इसको बोलते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग। तो यहाँ पे कोलैबोरेशन server क्या काम करता है, Uses the power of cloud, मतलब कि uses the power of cloud का मतलब क्या है, यहाँ पे ये क्लाउड कंप्यूटिंग का यूज़ करता है कुछ भी चीज़ स्टोर करने के लिए, डेटा को स्टोर करने के लिए, रिट्रीव करने के लिए ये क्लाउड server का यूज़ करता है, जो कि यूज़ होता है by the help of internet. Internet के हेल्प से हम क्लाउड server का यूज़ करते हैं। जो चीज़ें हमारी स्टोर होती है वो वर्चुअली स्टोर होती है। तो वो कौन सा server काम करता है, that is collaboration software. यहाँ पे providing research team with a secure way to store data, master project files, तो हम यूज़ करते हैं कोलैबोरेशन server का। नेक्स्ट आता है gaming server. A gaming server also refers to as a host is a server which is authoritative source of events in a multiplayer video games. तो हम किस में यूज़ करते हैं, क्या यूज़ करते हैं, हम गेमिंग server का यूज़ करते हैं। इसको हम also sometimes refers to as a host is a server. इसको कभी कभी ऐसे भी कंसिडर करते हैं कि host is a server, host खुद server है, which is the authoritative source of events. उसके पास क्या है, उसके पास प्रॉपर ऑथराइजेशन है किसकी, source of events in a multiplayer video games. तो यहाँ पे किसका यूज करते हैं, गेमिंग server का। यहाँ पे आता है chat server. Chat server offer a better environment for people for sharing their informative data. Chat server क्या प्रोवाइड कराता है, हम अपनी इंफॉर्मेशन या फिर हम ऑफर कर सकते हैं क्या कि sharing their information data as well as offer a real time discussion, यानी कि बॉट कैपेबिलिटीज। तो हम किसका यूज़ करते हैं, that is chat server का। चैट server प्रोवाइड क्या कराता है, एक हमें real time discussion provide कराता है, जिसमें हम इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं, फाइल को शेयर कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं by the help of chat server. Next आता है IRC server क्या होता है। IRC stands for internet relay chat. इसका मतलब होता है internet relay chat. Full form exam में पूछी जा सकती है। It contain several independent networks of server. क्या लेता है ये, क्या कंटेन करता है, that is networks of server. Independently network of server that permit user to make connection with each other through a IRC network. IRC की नेटवर्क के हेल्प से यूजर आपस में कनेक्ट रह सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, एक कनेक्शन एस्टेब्लिश हो सकता है by the help of IRC। ये IRC server को एक और नाम से जानते हैं, that is network of server. क्या बोलते हैं इसको, नेटवर्क ऑफ server. अब ये DHCP server क्या होता है, इसको बोलते हैं डायनामिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल, या फिर DHCP server एक तरह की डिवाइस होती है, या बोल सकते हैं is a device that function to set and assign IP address. किस लिए यूज होती है, to set and assign IP address to client computer automatically. Suppose ये हमारा server है, ये हमारा DHCP server है, ये हमारे क्लाइंट अटैच्ड हैं, ये IP address को असाइन करने के लिए यूज़ होती है ये डिवाइस, किसके, टू क्लाइंट कंप्यूटर्स। जो हमारे क्लाइंट कंप्यूटर्स होते हैं, सपोज ये क्लाइंट कंप्यूटर है, ये क्लाइंट कंप्यूटर है, ये इनको IP address assign करने के लिए यूज़ होती है हमारी DHCP server. ये server also function to perform configuration, update, change to IP address. हमारी जो ये जो server है इसका जो फंक्शन होता है to perform configuration, updates and changes to IP address such as expired IP address और पोर्टेबल डिवाइस मूविंग लोकेशन। तो इसमें हम किसका यूज़ करते हैं, DHCP server का। अपडेट करने के लिए, IP address को चेंज करने के लिए, IP address अगर एक्सपायर है, यहाँ पे लिखा है एक्सपायर्ड IP address, तो हम किसका यूज़ करते हैं, that is DHCP server का। नेक्स्ट आता है फंक्शन ऑफ server. अब फाइनली हम पढ़ने जा रहे हैं कि फंक्शंस क्या होते हैं server के। That is serving client computer request, ये एक फंक्शन है, फंक्शन ऑफ server. डेटा को स्टोर करना, इंफॉर्मेशन को स्टोर करना, ये फंक्शन है। ये क्या प्रोवाइड कराता है, डेटाबेस टू रन, डेटाबेस को रन कराने के लिए फंक्शन server का यूज करते हैं। मैनेज करता है डेटा को, FTP transfer, file transfer traffic को मैनेज करने का काम किसका, server का। Safeguard from evil attack, firewall attach होती है जो कि हमारे लिए, जो चीज़ हमारे लिए थ्रेट होती है उससे भी हमें प्रोटेक्ट करता है server. तो इस चीज़ का आपको याद रखिएगा, these are the function of server. Exam में क्वेश्चन बन सकता है इनसे भी। तो हमने क्या पढ़ा पूरे चैप्टर में, server के बारे में पढ़ा, टाइप्स ऑफ server के बारे में पढ़ा, कुछ हमने पढ़े हैं proxy server, file transfer server. तो हमने इन server के बारे में डिटेल में पढ़ा है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इनके क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे, that is TCS previous year questions के बारे में बात करेंगे। Thank you for this class. Next class में हम इनके क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं।